बिहारी मंदिर जाने का रास्ता। दोस्तों, अगर आपको भी बांके बिहारी मंदिर का रास्ता नहीं पता तो मेरी इस वीडियो में ज़रूर बने और मेरी ये वीडियो एंड तक देखें। दोस्तों, मैं बदरपुर बॉर्डर के पास रहती हूँ तो मैं बदरपुर बॉर्डर से कई बसें, गाड़ियाँ, कैब, सब तरह की की गाड़ियाँ जाती हैं जो कि मथुरा तक जाया करती हैं। लेकिन मैं आप लोगों को बस का ही प्रेफर करूँगी। बस का किराया डेढ़ सौ रुपये से नीचे होता है तो वो आपको एग्जैक्ट आपकी लोकेशन पे छोड़ देगी। और कभी भी कैब या ईको बुक ना करें, क्योंकि उसमें आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी, क्योंकि उसमें चार सवारी की जगह आठ सवारी भर के ले जाते हैं, जिससे कि बैठने में बिल्कुल भी कंफर्टेबल फील नहीं होता। तो दोस्तों, बदरपुर बॉर्डर से आपको बस पकड़नी है जो कि मथुरा तक जाएगी, लेकिन आपको बीच में ही वृंदावन छठी कला चौराहा के पास रुक जाना है। छठी कला चौराहे से आपको ऑटो रिक्शा मिल जाएँगे। सभी ऑटो रिक्शा बांके बिहारी मंदिर के लिए अवेलेबल होते हैं। वो पचास रुपये, सौ रुपये या अलग अलग रेट होते हैं, लेकिन जेन्युइन किराया बीस रुपये ही है, तो आप बार्गेनिंग करके बीस रुपये ही देना। वहाँ आप बांके बिहारी मंदिर में जाकर बांके बिहारी जी के दर्शन करें, फिर वहाँ दर्शन करके लौटें तथा वहीं से आपको और भी ऑटो रिक्शा मिल जाएँगे जो आपको निधिवन, प्रेम मंदिर और वहाँ जितने भी आसपास मंदिर हैं वो सब जगह जाने के लिए अवेलेबल हैं। लेकिन ध्यान रहे, बारह बजे से पहले पहले ही सारे मंदिर घूम सकते हैं, तो अपने समय का भी ज़रूर ध्यान रखें। वृंदावन के सभी मंदिर बारह से चार बजे तक बंद रहते हैं, तो अपना कीमती समय निकाल कर लाएँ, लेकिन इस चीज़ का ध्यान भी रखें कि बारह से चार वहाँ के मंदिर बंद रहते हैं तो आप दर्शन नहीं कर पाएँगे। इसीलिए जल्दी सुबह सुबह मॉर्निंग में निकलें और दस बजे तक और नौ बजे तक वहाँ पहुँचे और दस दस बजे तक। इसीलिए सुबह सुबह जल्दी उठे और वहाँ पहुँचे और बांके बिहारी जी के दर्शन करें। और बारह बजे आप आराम से रेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको चार बजे भी दर्शन करने हैं तो बारह से चार आप किसी रेस्टोरेंट में या फिर रूम बुक्स, किसी होटल में रूम बुक करके रेस्ट कर सकते हैं। नहीं तो आप वहाँ काफ़ी सारे पार्क हैं, वहाँ जाकर भी आप चार घंटे रेस्ट कर सकते हैं। मैं मैं अभी गई थी बांके बिहारी मंदिर, तो मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा, इसीलिए ये मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही हूँ।